अब कभी ना कभी तो आपके मन में ये सवाल आया होगा कि क्या होता अगर सकड एल वीडो की अल्टी मेटरिक्स के साथ प्जुड जाता तो क्या सकड एल वीडो की अल्टी मेटरिक्स की पावर को बढ़ा सकता था हा मैं उसी अल्टी मेटरिक्स की बात कर रहा हूँ जो अल्वीडो ने बेंटन ओमनीवर्स के अल्टिमेट हीस्ट एपिसोड में बनाई थी तुम लोग अल्वीडो की पुरानी वाली अल्टी मेटरिक्स के बारे में सोचने मत लग जाना क्योंकि उस पर मैंने पहले ही एक वीडियो बना दिया है इस वीडियो को देखने के बाद आप उस वीडियो को भी देख सकते हो तो इसलिए अगर वो Elbido की Ultimatrix के साथ जुड़ जाएगा तो Scud आसानी से Ultimatrix को नहीं छोड़ेगा और Ultimatrix की पाउर को कई गुना जादा बढ़ा देगा और Ben 10 के लिए भी वो परेशानी बन जाएगा जैसे Khayber की Nemitrix में जुड़ने के बाद Scud ने Ben 10 को परेशान किया था Khayber के साथ मिलकर जैसा आप लोग सोच रहे हो वैसा कुछ भी नहीं है अगर Scud Elbido की Ultimatrix के साथ जुड़ जाएगा तो वो उसके लिए अच्छी बात नहीं होगी क्योंकि Ben 10 के Creators ने खुद बताया है कि अगर Scud Elbido की Ultimatrix के साथ जुड़ गया तो वो उसके लिए Junk Food की तरह होगी अब Junk Food का नाम तो आपने सुना ही होगा जब हम बाहर का खाना खाते हैं तो हमारे Parents हमसे यही कहते हैं कि Junk Food मत खाया करो वरना बिमार पढ़ जाओगे तो Junk Food का मतलब बाहर का खाना नहीं है Junk Food का मतलब होता है जो हमारे पेट के लिए हानिकारक हो यानि कि हमारी सेयत के लिए हानिकारक तो अगर Scud Elbido की Ultimatrix के साथ जुड़ भी गया तो Elbido की कोई भी पावर को इंक्रीस नहीं कर सकता हाला कि Ben 10 के Creators ने ये नहीं बताया कि Elbido के साथ अगर Scud जुड़ गया तो क्या होगा लेकिन Ben 10 के Creators ने ये बताया है कि अगर Scud Elbido की Ultimatrix के साथ जुड़ गया तो वो उसके लिए Tasty खाना नहीं होगा बलकि Junk Food होगा और Junk Food का मतलब तो मैंने आपको बता ही दिया है तो इसलिए कभी Scud Elbido की Ultimatrix के साथ जुड़ना ही नहीं जाएगा और एक बार को अगर Scud Elbido की Ultimatrix के साथ जुड़ भी गया तब भी वो जल्दी से Elbido की Ultimatrix से छुट ही जाएगा तो इसलिए इस सवाल का अंसर यहीं है कि अगर Scud Elbido की Ultimatrix के साथ जुड़ गया तो वो Elbido की Ultimatrix की कोई भी पावर को इंक्रीज नहीं कर सकता क्योंकि Elbido की Ultimatrix MPT है यानि कि पूरी की पूरी खाली है और जो भी है वो Elbido के अंदर है हाला कि Elbido की Ultimatrix Alien को Involve करने में मदद करती है लेकिन शायद Ultimatrix के इसी Evolutionary Feature की वज़ा से यह Scud के लिए हानिकारक होगी क्योंकि यह वाला Evolutionary Feature बिलकुल भी वैसा नहीं है जैसा हमारी पुरानी वाली Ultimatrix का था और यह आपको Elbido के Ultimate Aliens को देखकर पता ही चल गया होगा हाला कि Elbido ने एक बार यह भी जिक्र किया था ही यह Hyper Involve Form है लेकिन इस वाली Evolutionary Feature में कुछ ना कुछ तो गड़बर है ही तो इसी लिए यह Scud के लिए हानिकारक है तो खेर अब आपको जवाब मिल ही गया होगा कि अगर Scud Elbido के Ultimate Aliens के साथ जुड़ जाएगा तो नहीं Elbido का फायदा होगा क्योंकि Scud Elbido के लिए कोई भी Ultimate Form का हाथ या पैर या फिर कोई भी Body Part नहीं ला सकता और नहीं किसी भी Alien का Body Part ला सकता तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दो और अपनी दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर कर देना